दोस्तो आज सनिवार है और उत्तर प्रदेश में आज गाइडलाइन जारी होने वाली है कि क्या एक जून से लॉगडाउन खुलेगा, कोरोना कर्फ्यू हटेगा या नहीं तो इस बीच News 18 का एक Official News आया है जिसमें आपको बता दे बताया गया है कि यूपी में बढ़ाई जाएगी आंसिक लॉगडाउन की समय सीमा, 7 जून तक रह सकता है कोरोना कर्फ्यू इसके बारे में आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं, दरसल दोस्तो यूपी में आंसिक कोरोना लॉगडाउन की समय सीमा को बढ़ाने की बात हो रही है और 7 जून तक रह सकता है कोरोना कर्फ्यू दोस्तो आपको बता दे बरते संक्रमन के प्रभावी नियंतरन के बाद एक बार फिर वीकेंड कोरोना कर्फ्यू की समय सीमा बढ़ाई जा सकती है जानकारी के मताबिक उत्तर प्रदेश में आंसिक कोरोना कर्फ्यू की समय सीमा 31 मई की जगा अब 7 जून तक रह सकता है सूत्रों से मिली जानकारी के मताबिक 31 मई के बाद चरणबत तरीके से पाबंदियों में थोड़ी छूट दी जा सकती है जबकि नाइट कर्फ्यू और वीकेंड कर्फ्यू बरकरार रह सकता है उम्मीद है कि एक जून से सरकार बाजारों को फिर से खोल सकती है आपको बता साद एक केंद सरकार ने 30 जून के लिए नई गाइडलाइन जारी की है जिसमें राज सरकार चाहे तो लॉकडाउन को बरकरार रख सकती है राज सरकार अपनी तरप से निर्णे ले सकती है कि मंत्री योगी आदितनात के थ्रीटी नीती के सफल पहिणाम का सर है कि आई जाएगी आंसिक लॉकडाउन की समय सीमा साथ जून तक रह सकता है कोरोना कर्फ्यू बहुत सारी लोगों का कहना था कि एक जून को सायद लॉकडाउन खुल जाए कोरोना कर्फ्यू खुल जाए तो आपको बता दे पूरी तरीके से तो लॉकडाउन नहीं कुलने वा परताप सिंग तो एन आई हिंदी न्यूज की ओफिसियल ट्वीट के द्वारे ये जानकारी दी गई है तो आपको बता दे साथ जून तक कुरोना कर्फ्यू के लिए अभी कोई गाइडलाइन नहीं है आज सनीवार है साम तक या फिर कल सुबा तक गाइडलाइन जारी की जा की साथ नहीं जानकारी के साथ किसी प्रका का के कंफूजन होता है आप हमें कमेंट जरूर करें आप किस छेतर से आते हैं किस गाओं से हैं कमेंट करके जरूर बताएं जिस्से वहा की जानकारी आपको मिल सके